हेलो फ्रेंड्स, EXAMNITI के GK चैलेंज में आप सभी लोग का एक बार फिर से स्वागत है। तो जैसा कि आपको पता है कि हम डेली GK चैलेंज चला रहे हैं, तो आज की इस वीडियो में भी हम कुछ प्रश्नों को आपके सामने रखेंगे और चार ऑप्शन में बोलूँगा, उसके बाद आपको अपना आंसर कमेंट करके मुझे बताना है और लास्ट में मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आपने इनमें से कितने के आंसर बिल्कुल सही सही किए हैं। तो शुरुआत करते हैं। अगर आप इस सीरीज़ के और वीडियो देखना चाहते हैं तो उनके लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं। यहाँ से आपका बहुत अच्छा एक टेस्ट हो सकता है, जो कि रेगुलर टेस्ट रहते हैं, वो आप यहाँ पर ले सकते हैं, क्योंकि कुछ क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छे रखे गए हैं। तो शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1936, 1975, 1981 या उन्नीस सौ पचानवे में? तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में, यानी कि ऑप्शन डी वाला बिल्कुल सही है। 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी। विश्व व्यापार व्यापार संगठन का जो मुख्यालय है वो जिनेवा में है, चाहे आप जनेवा भी बोल सक जनेवा भी बोल दीजिए, कई लोग जनेवा बोलते हैं, तो जिनेवा में है विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय। और संगठन के मुख्यालय से रिलेटेड मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, जो मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से 18 से 20 जो प्रमुख संस्थान हैं उनके मुख्यालय याद करवाए थे बहुत आसानी से। तो आप वो वीडियो भी देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। आप लोग अपना आंसर ज़रूर कमेंट करिएगा। जो सार्क है उसका मुख्यालय कहाँ पर है? ठीक है, सार्क सार्क का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है South Asian Association for Regional Cooperation. तो इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? कराची, नई दिल्ली, ढाका या काठमांडू। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी वाला, यानी कि काठमांडू में। कब हुई थी सार्क की स्थापना? तो इसकी स्थापना हुई थी 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी में, ये आपको याद होना चाहिए। टोटल 8 सदस्य इसमें शामिल हैं, जिसमें भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव और अफगानिस्तान शामिल है। बेसिकली जो भारत भारत के जो आ, एक तरीके से आप कह सकते हो पड़ोसी देश जो है वो जो है इसके अंदर शामिल हैं, तो ये याद रखिएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा कि बौद्धों का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? बौद्ध धर्म के जो लोग हैं उनका जो पवित्र ग्रंथ है उसको क्या बोला जाता है? त्रिपिटक, जातक, वेद या उपनिषद? जाहिर सी बात है वेद होगा नहीं, उपनिषद होगा नहीं, तो यहाँ पर त्रिपिटक सही है, यानी कि ऑप्शन ए वाला बिल्कुल सही है। आ, तीन इसमें बेसिकली हिस्से हैं, एक है सुत्त पिटक, दूसरा है विनय पिटक और तीसरा है अभिधम्म पिटक। तो ये आपको यहाँ से पता होना चाहिए, ठीक है। अभिधम्म पिटक जो है वो तीसरा है। तो ये त्रिपिटक है जो कि बौद्धों के पवित्र ग्रंथ हैं।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किसे भारत से यूनानियों को बाहर निकालने का श्रेय दिया जाता है? कौन से ऐसे राजा थे जिन्हें श्रेय दिया जाता है कि उन्होंने उन्होंने यूनानियों को भारत से बाहर कर दिया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य को ये श्रेय दिया जाता है। आपको पता होगा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने जो सेल्यूकस थे, जो कि एक यूनानी राजा थे, उनकी बेटी से जो है शादी की थी। माफ़ करिएगा, मैं सेल्यूकस लिख देता हूँ सही से। सेल्यूकस की बेटी से जो है चंद्रगुप्त मौर्य की शादी हुई थी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि प्रथम बौद्ध परिषद का आयोजन कहाँ पर किया गया था? प्रथम बौद्ध परिषद का जो आयोजन था वो कहाँ पर हुआ था? पाटलिपुत्र, श्रीनगर, राजगृह या वैशाली? तो प्रथम बौद्ध परिषद का जो आयोजन हुआ था वो राजगृह में हुआ था, यानी कि ऑप्शन सी वाला बिल्कुल यहाँ पर सही है। किसके समय पर ये हुआ था? तो ये अजातशत्रु के समय पर हुआ था। अजातशत्रु के समय पर हुआ था प्रथम बौद्ध बौद्ध परिषद का आयोजन, ठीक है, राजगृह में। इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारतीय संविधान की कौन सी विशेषता इंग्लैंड से ली गई है? भारतीय संविधान की इनमें से कौन सी विशेषता है जो इंग्लैंड से ली गई है? सुप्रीम कोर्ट, मूल अधिकार, संसदीय प्रणाली या संघीय प्रणाली? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी वाला, यानी कि संसदीय प्रणाली। ठीक है, भारतीय संविधान की मतलब संसदीय प्रणाली जो हमारी विशेषता है वो इंग्लैंड के संविधान से ली गई है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? गौतम बुद्ध का को कहाँ पर ज्ञान प्राप्त हुआ, ये मैंने आपको बताया। गौतम बुद्ध का जो जन्म था वो लुम्बिनी में हुआ था। कब हुआ था? तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। ठीक है, ये आपको यहाँ से ध्यान होना चाहिए। बचपन के इनका नाम क्या था? तो इनका नाम था सिद्धार्थ। ठीक है, सिद्धार्थ इनका नाम था। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा कि पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन किसके कार्यकाल में हुआ? पांचवी बौद्ध परिषद का जो आयोजन है वो हर्षवर्धन के काल में हुआ था, यानी कि ऑप्शन बी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। और हुआ कहाँ पर था? तो ये हुआ था कन्नौज में। ठीक है, कन्नौज में हुआ था। इसी तरीके से अगर जो तीसरी बौद्ध परिषद थी उसका आयोजन अशोक के टाइम पे हुआ था, और जो चौथी थी उसका आयोजन कनिष्क के टाइम पे हुआ था। प्रथम का मैंने आपको बजा बताया कि अजातशत्रु के टाइम पे हुआ था। कहाँ पर हुआ था? राजगृह में हुआ था। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि भारतनाट्यम नृत्य शैली कहाँ से सम की नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है? भारतनाट्यम जो नृत्य शैली है उसका संबंध कहाँ से है? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक या आंध्र प्रदेश? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि तमिलनाडु से संबंधित है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा कि मुखौटा नृत्य का संबंध किस नृत्य शैली से है? कथकली, उड़ीसी, मणिपुरी या कुचिपुड़ी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए वाला, यानी कि कथकली। कथकली करने के लिए मुखौटा पहना जाता है। तो ये जो मुखौटा नृत्य का जो संबंध है ये कथकली नृत्य शैली से संबंधित है। अच्छा, कथकली कौन से राज्य में होता है या कौन से राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? तो ये केरल का प्रसिद्ध नृत्य है। इसके बाद दोस्तों एक क्वेश्चन मैं आपके लिए नहीं, ये मैं आपको खुद ही बता देता हूँ और इसके बाद वाला क्वेश्चन हम मैं आपके लिए दे दूँगा। इसमें यह है कि अंग्रेजी अल्फ़ाबेट का सबसे अधिक इस्तेमाल होने वाला लेटर कौन सा है, ये हमें यहाँ से बताना है, ए, ई, आई या यू. तो सबसे ज़्यादा जो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट इस्तेमाल होता है वो है ई, यानी कि ऑप्शन बी वाला यहाँ पर सही है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट वाला क्वेश्चन मैं आपके लिए दे रहा हूँ, तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि किस गवर्नर जनरल को आधुनिक भारत का निर्माता माना जाता है। ये क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका हूँ और आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। बताइए मुझे किस गवर्नर जनरल को भार-, आधुनिक भारत का निर्माता माना जाता है। ठीक है।